तो दोस्तो अब आएगा दंकी का दूसरा सॉंग और ट्रेलर जीहां बॉलोट सुबस्टार शारुखान की अपकमिंग फिल्म दंकी का ट्रेलर जल्दी रिलीज होने वाला है हर किसी को इसका इंतजार है मेकर्स ने कुछ दूनों पहले दंकी का टीजर जारी किया था जिसे देख फैंस जो मुटे थे वही अब दंकी का फर्स्ट सॉंग लुट पुट गया भी रिलीज हो चुका है जो आते ही सोशल मीडिया पर चा गया है इतना ही नई सॉंग को काफी बसंद भी किया जा रहा है वही अब जो लेटेस्ट रिपोर्ट सामने आई है उनकी मुताबिक शारुखान की फिल्म डंकी के ट्रेलर को बहुत शांदार बताया जा रहा है जीहां आपने बिल्गुल सही सुना एक्सपर्स की माने तो साल 2023 में शारुखान की डंकी तीसरी फिल्म है जो बॉक्स अब इस पर ब्लॉकबस्टर साबित होगी हाला की शारुखान की फिल्म डंकी का ट्रेलर अभी तक रिलीज नहीं हुआ है लेकिन एक इनसान ने पहले ही ट्रेलर का रिव्यू ओनलाइन शेयर कर दिया है खुद को फिल्म क्रिटिक और और सी सेंसर बोल्ड के सदस से बताने वाली उमेर संदू ने 17 नौबर को ट्विटर पर डंकी के ट्रेलर का रिव्यू साजा किया उन्होंने फायर इमोजी के साथ ट्विट किया और लिखा डंकी का ट्रेलर दिमा खिला देने वाला है वही खबरों के अनुसार डंकी के ट्रेलर से पहले डंकी का एक और सॉंग रिलीज होगा हालाकि ये स्वांग कुन सा होगा इसको लेकर कोई जानकारी सामने नहीं आई है शारुखान स्टार और डंकी का निल्देशन राजकुमार इरैनी ने किया है इस फ्लिम में शारुखान के अलावा लीड में बोमनी रानी तापसी पन्नू और विकी कोशल नजर आएंगे यहाँ फ्लिम की दिसंबर को सिनेमा गरों में रिलीज होगी बताए जाराएगी बॉक्स अविस पर इसकी टकर प्रभास की सालार से होगी अब यह देखना दिलजस्प होगा कि क्या डंकी बॉक्स अविस पर सालार को मात देने में काम्याब रहती है या नहीं वैसे दोस्तों आपका इसके बारे में क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताना बाकि अगर आप भी शारू खान के डाय हाट फैन है तो इसी ही शारू खान की मूवी से रिलेटेड हर एक अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें